तीसरा देखते हैं। A comma B belongs to R यानी मतलब यह हुआ कि ए माइनस बी जो है ना बिलोंग्स टू जेड यानी कि ए माइनस बी एक क्या है तो वो एक पूर्णांक है। एंड दूसरा चीज़ दिया है बी कॉमा सी ये भी बिलोंग कर रहा है। B comma C belongs to R यानी कहने का मतलब यह हुआ कि बी माइनस सी जो है, यह भी बिलोंग कर रहा है किससे? पूर्णांक से, यानी ये भी एक पूर्णांक ही होगा, ठीक है? तो देन आप ये कह सकते हैं ना देन आप कह सकते हैं कि ए और सी बिलोंग करेगा आर इसका मीनिंग क्या होगा जी? इसका मीनिंग क्या हुआ कि यहाँ पे ए माइनस सी भी एक पूर्णांक होगा। एग्ज़ाम्पल से भी आप इसको देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, इसी तरह का एक एग्जाम्पल लेके भी आप लोग इसको सॉल्व कर सकते हैं। मान लेते हैं हम लोग एक इंटीजर लेते हैं, देखिए यहाँ पे लेते हैं किस तरह से परिमेय संख्या लेना ना, सात बट्टा तीन और एक चार बट्टा तीन, ये आर से बिलोंग कर रहा है, इसका मतलब यह हुआ कि सात बट्टा तीन में से चार बट्टा तीन घटाएँगे तो आपका आ जाएगा ना जी तीन बाई तीन यानी कि वन पूर्णांक हो जाएगा। अच्छा, और ये भी मान लेते हैं चार बट्टा तीन और कॉमा में एक बट्टा तीन, ये भी बिलोंग कर रहा है आर से, ये दो चीजें बिलोंग कर रही है आर से, यानी कि four by three minus one by three, यह भी वन आ गया, यह भी पूर्णांक हो गया। तो यानी कि अब ए और सी, देखिए ए बी और बी सी दोनों बिलोंग कर रहे हैं, तो हमें ए सी भी चेक करना होगा, यानी कि सात बट्टा तीन और कॉमा एक बट्टा तीन को भी चेक करना होगा, बिलोंग कर रहा है कि आर से नहीं कर रहा है, ये आपको चेक करना होगा। यानी कि सात बट्टा तीन माइनस एक बट्टा तीन घटाएँगे, यहाँ पे देखिए ऊपर छह आ जाएगा नीचे तीन, छह बट्टा तीन यानी कि दो, तो दो भी तो बिलोंग कर रहा है, पूर्णांक है ना ये भी, तो ये भी सेटिस्फाई कर रहा है। समझ गए? चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए तो क्वेश्चन।